अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो के अंदर हम Conjugation के प्रोसेस को स्टडी करेंगे paramecium के अंदर। Paramecium याद रखिए यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है और इसे किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर डाला जाता है। किंगडम प्रोटिस्टा में भी एनिमल लाइक प्रोटिस्ट के अंदर इसे इंसर्ट किया जाता है। इसका मतलब ये है कि इसकी करेक्टरिस्टिक्स एनिमल के जैसे होती हैं। सो, ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, यानी एक सेल से मिलकर बना हुआ ऑर्गेनिज्म है और इसकी हैबिटेट, स्ट्रक्चर, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में स्टडी नहीं करेंगे। हमारा टॉपिक है Conjugation, जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की एक टाइप है। सो, थोड़ा सा रिप्रोडक्शन का इंट्रोडक्शन मैं आपको करवा देता हूँ। रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि ऑर्गेनिज्म अपनी नंबरिंग इंक्रीज करते हैं, ठीक है, ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करते हैं। तो paramecium भी अपनी नंबरिंग इंक्रीज करता है और most of the time paramecium अपनी नंबरिंग एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के जरिए इंक्रीज कर रहा होता है, जिसमें मेथड आ जाता है बाइनरी फिशन। बट कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे आ जाते हैं, कुछ कंडीशंस या अनफेवरेबल कंडीशंस आ जाती हैं जिनमें paramecium को सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करनी पड़ जाती है और उस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की एक टाइप है Conjugation, जिसे इस वीडियो के अंदर हम डिटेल से देखेंगे। अच्छा, अब ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का बेनिफिट क्या होता है आपको पता ही होगा। जेनेटिक वेरिएशन आती है ऑर्गेनिजम्स के अंदर और हार्मफुल कंडीशन को सस्टेन करने के लिए उनके अंदर एबिलिटी पैदा होती है, ठीक है। यानी कि जेनेटिक मटेरियल जब चेंज होंगे, कुछ ऐसे जीन जो पावरफुल जीन हैं वो आगे ट्रांसफ़र होंगे जो कि हार्मफुल कंडीशन में ऑर्गेनिज्म को सर्वाइव करने में हेल्पफुल होंगे, राइट। सो आपने यही समझ लेना है कि Conjugation का बेसिक फंक्शन ये है कि ऐसे जीन जो कि पावरफुल जीन हैं उनका आगे ट्रांसफ़र हो जाना और ऐसे जीन जो कि हेल्दी नहीं हैं या सर्वाइवर में हेल्पफुल नहीं हैं उनका लॉस हो जाना, तो ताकि एक पावरफुल ऑर्गेनिज्म आकर सामने आकर निकले, ठीक है। सो ये Conjugation का भी प्रोसेस मेन फंक्शन होगा। ओके, मैंने आपको बताया Conjugation एक टाइप है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो इसके लिए ज़रूरी है कि दो इंडिविजुअल्स हों, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, मेल और फीमेल गैमीट का मिलाप हो रहा होता है, राइट। सो दो paramecium आपस में जुड़ेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, दो paramecium एक दूसरे के करीब आएंगे, ठीक है। पहले मैं आपको बता देता हूँ इनकी स्ट्रक्चर ऐसी थी, ठीक है। ये एक paramecium आ गया, ये दूसरा paramecium आ गया, ठीक है। ये एक दूसरे के करीब आए। अब इन्होंने Conjugation का प्रोसेस करना है, तो अब इन इस paramecium इन दोनों paramecium को आपस में कंजुगेंट्स कहा कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने Conjugation का प्रोसेस करना है। अब जैसे ही ये करीब आएंगे तो यहाँ पर इनकी जो सेल मेम्ब्रेन है ये आपस में फ्यूज़ कर जाएंगी और इस तरीके से एक ब्रिज बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एक ब्रिज बन चुका है। आगे की डायग्राम्स में मैंने नहीं ड्रा कर रखा, बट आपने कंसिडर करना है कि ये ब्रिज बना हुआ है। अब जेनेटिक मटेरियल आपस में एक्सचेंज हो सकता है, ठीक है। अब ये दो paramecium हैं, इन्होंने आपस में जेनेटिक मटेरियल को एक्सचेंज करना है, इन्होंने एक ब्रिज बना लिया है और अब इन दोनों को कंजुगेंट्स कहा जाता है। क्लियर हो गया। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि paramecium के अंदर एक स्पेसिफिक करेक्टरिस्टिक होती है कि paramecium के अंदर दो टाइप के न्यूक्लियस मौजूद होते हैं, ठीक है। एक न्यूक्लियस थोड़ा बड़ा होता है साइज में, उसे Macronucleus कहा जाता है। एक न्यूक्लियस थोड़ा छोटा होता है साइज में, उसे माइक्रो न्यूक्लियस कहा जाता है।
Macronucleus ज़्यादातर फंक्शन परफॉर्म कर रहा होता है मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के अंदर, यानी सेल के अंदर जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होनी है, एंजाइम की प्रोडक्शन होनी है, वो वो सारी यहाँ से हो रही होगी। जबकि माइक्रो न्यूक्लियस का रोल या इम्पोर्टेंस इसकी आ जाती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंदर, ठीक है, यानी जीन्स को आगे ट्रांसफ़र करने में माइक्रो न्यूक्लियस का ज़्यादा रोल होता है। सो माइक्रो न्यूक्लियस याद रखिए, जब भी conjugation होगी या paramecium जो रह रहा होता है नॉर्मल कंडीशन के अंदर, उसमें जो माइक्रो न्यूक्लियस होता है वो डिप्लॉयड होता है, यानी उसमें क्रोमोसोम नंबर क्या है, टू एन है, राइट। ये आपने याद रखना है क्योंकि आगे मियोसिस होनी है, आपको समझ आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो paramecium आपस में एक दूसरे के करीब आए हैं, एक conjugation ब्रिज डेवलप हो चुका है और इनमें जो न्यूक्लियस है माइक्रो न्यूक्लियस उसकी क्रोमो उसका क्रोमोसोमल कॉम्बिनेशन क्या है, डिप्लॉयड है, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे ही conjugation का प्रोसेस स्टार्ट हो रहा है, सबसे पहले ये दोनों paramecium क्या करेंगे, अपने न्यूक्लियस को मियोसिस के जरिए डिवाइड करेंगे। और आपको पता होगा जब भी न्यूक्लियस के अंदर मियोसिस हो रही होती है तो एक न्यूक्लियस से कितने न्यूक्लियस बनते हैं, चार बनते हैं, और उनका क्रोमोसोम नंबर क्या हो जाता है, हैप्लॉइड हो जाता है, ठीक है। सो ये यहाँ पर इस न्यूक्लियस के अंदर क्या हुआ, मियोसिस हुई, एक न्यूक्लियस से चार न्यूक्लियस बने, बाकी तीन मैंने ब्लू कलर में ड्रा कर रखे हैं, और इनकी क्रोमोसोम नंबर क्या होगी, वन एन होगी, यानी कि हम कह सकते हैं हैप्लॉइड, ठीक है, क्रोमोसोम नंबर हैप्लॉइड हो चुका है। ओके, अच्छा, जैसे ही ये फर्स्ट स्टेप हुआ, यानी मियोसिस हुई, चार न्यूक्लियस बन गए, इसके अंदर भी चार न्यूक्लियस आ गए, दूसरे paramecium के अंदर भी चार न्यूक्लियस आ गए, और यहाँ पर ये जो Macronucleus है ये क्या करना शुरू कर देता है, ये डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो जाता है, यानी ये डिसअपियर होना शुरू हो जाता है, ठीक है। इसका कोई खास रोल होने वाला नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रही होगी तब ये Macronucleus का कोई खास फंक्शन नहीं है, क्योंकि इसका फंक्शन सिर्फ मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के अंदर आ जाता है। ओके, अब होपफुली यहाँ तक आपको स्टेप समझ आ चुका होगा। मियोसिस के जरिए चार न्यूक्लियस बन चुके हैं, बट होता यह है कि ये जो चार न्यूक्लियस न्यूक्लियस बनते हैं इनमें तीन जो हैं वो डिसइंटीग्रेट कर जाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर इस लाइन को मैं ऐसे कर देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। ये भी डिसअपियर हो गए और ये भी डिसअपियर हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इन्हें डिसअपियर कर देता हूँ। अब यहाँ पर ये जो न्यूक्लियस है ये हैप्लॉइड पड़ा हुआ है। सो, यहाँ पर और यहाँ पर डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर जो माइक्रो न्यूक्लियस था वो डिप्लॉइड था, यहाँ पर माइक्रो न्यूक्लियस अब हैप्लॉइड रह चुका है। अब ये हैप्लॉइड माइक्रो न्यूक्लियस क्या करता है, ये माइटोसिस करता है। नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या होता है, इस न्यूक्लियस के अंदर माइटोसिस होती है, और माइटोसिस में आपको पता है chromosome number as it is आगे जाता है, राइट। अब ये जो माइटोसिस होती है इसमें न्यूक्लियस का साइज थोड़ा वेरिएट करता है, एक न्यूक्लियस थोड़ा बड़ा होता है साइज में, एक छोटा होता है, ठीक है। यानी कि मैं आपको बता देता हूँ क्या हुआ, इस न्यूक्लियस ने दो न्यूक्लियस बना दिए, ठीक है।
एक न्यूक्लियस थोड़ा साइज में बड़ा है, दूसरा छोटा है, ठीक है। छोटे न्यूक्लियस को मैंने ब्लू कलर में ड्रा कर रखा है। क्लियर हो गया? ओके, एक paramecium के अंदर आप एक न्यूक्लियस में डिवीजन हुई, माइटोटिक डिवीजन हुई, एक न्यूक्लियस से दो न्यूक्लियस बन चुके हैं, ठीक है। एक छोटा है एक बड़ा है। जो बड़ा है वो नॉन मोटाइल है, ठीक है, उसका साइज बड़ा है और वो क्या है, नॉन मोटाइल है, यानी मूव नहीं कर सकता। इसका मतलब ये है कि इस छोटे न्यूक्लियस ने ब्रिज को पार करके इस साइड जाना है और इस साइड भी जाहिर बात है दो न्यूक्लियस बने हैं, छोटा न्यूक्लियस ब्रिज को पार करके उस साइड चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा ब्रिज बना लेता हूँ, यहाँ पर ब्रिज बना हुआ है। अब होना क्या है, यानी कि ये वाला जो न्यूक्लियस है ये इस ब्रिज के ज़रिए यहाँ पर आकर इस बड़े न्यूक्लियस को न्यूक्लियस के साथ फ्यूज़ कर जाएगा और ये वाला न्यूक्लियस इसके साथ फ्यूज़ कर जाएगा। सो फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियस अकर होगी। इस प्रोसेस को सिनगेमी ऑफ न्यूक्लियस बोलते हैं। सिनगेमी क्या होता है, जब दो सेल्स आपस में मिलते हैं और एक लार्ज सेल बनता है तो उसे सिनगेमी कहा जाता है। इसी तरीके से सिनगेमी न्यूक्लियस के अंदर भी हो सकती है, यानी दो न्यूक्लियस आपस में मिले एक लार्ज न्यूक्लियस बना। तो ये दो न्यूक्लियस आपस में मिलेंगे, नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, एक लार्ज न्यूक्लियस बनेगा, यानी ये रेड वाला लार्ज था, इसमें आके ग्रीन वाला इंसर्ट होगा। यहाँ पर कलर चेंज में कर लेता हूँ, यहाँ पर ग्रीन वाला इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है, और ये ब्लू वाला इस साइड आ गया तो यहाँ पर ये ब्लू आ जाएगा। क्लियर हो गया? ओके। अब आप अगर एक चीज़ नोट करें तो क्योंकि न्यूक्लियस एक दू, दूसरे की तरफ ट्रांसफ़र हुए हैं तो दोबारा से अब इस न्यूक्लियस के अंदर जो क्रोमोसोम का नंबर है वो क्या हो जाएगा, डिप्लॉयड हो जाएगा, ठीक है। ये आपने चीज़ याद कर लेनी है। और क्योंकि दो paramecium के अंदर न्यूक्लियस की एक्सचेंज हुई है तो जेनेटिक वेरिएशन भी देखने को मिलती हैं। सो हम कह सकते हैं प्लस आपको जेनेटिक वेरिएशन देखने को मिलेगी। मेन जो फंक्शन है वेरिएशन, जेनेटिक वेरिएशन। क्लियर हो गया? ओके। अब यहां तक हमने स्टडी कर लिया इस स्टेप तक। अब होता क्या है, ये डिप्लॉइड माइक्रो न्यूक्लियस क्या करता है, ये माइटोसिस का प्रोसेस करता है, तीन टाइम माइटोसिस करता है। तो यहाँ पर जो न्यूक्लियस बनते हैं माइक्रो न्यूक्लियस होते हैं, और ये कितने हो जाते हैं, एट, ठीक है, आठ माइक्रो न्यूक्लियस बन जाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, ये ऊपर वाले जो चार या कोई भी चार न्यूक्लियस क्या करते हैं, ये कन्वर्ट हो जाते हैं इनटू Macronucleus. ये क्या कर देते हैं, Macronucleus बनाते हैं, क्योंकि मैक्रो Macronucleus बनाना है ना, जाहिर बात है मेटाबॉलिक एक्टिविटीज करनी है, अभी तो रेप्लिकेशन चल रही है। सो जब कंप्लीट हो जाएगा paramecium, न्यू paramecium बन जाएगा, सो उसमें Macronucleus की जरूरत पड़ेगी। ये चार ऊपर वाले Macronucleus बन जाएंगे और ये नीचे वाले जो माइक्रो न्यूक्लियसेस हैं इनमें क्या होगा, डिसइंटीग्रेशन हो जाएगी, तीन जो हैं वो खत्म हो जाएंगे, एक रह जाएगा, ठीक है, आपने याद रखना है। अब इस सिनेरियो को मैं ऐसे आपको दिखा रहा हूँ, ये ऊपर वाले चार क्या हो गए, ये ग्रीन में मैंने लिख दिए, ये चार Macronucleus बन गए एक ही paramecium के अंदर, और ये जो नीचे वाला था ये क्या है, ये रेड ही है, एक ही माइक्रो न्यूक्लियस मौजूद है। ये मैकेनिज्म एक इसके साथ हुआ है, इसी दूसरे के साथ भी यही होगा। अब क्या होगा, इससे चार न्यू paramecium बनेंगे, बट डेफिनेटली पहले इससे दो बनेंगे मजीद, ठीक है, यानी इससे बाइनरी फिशन के जरिए होंगे, ठीक है, ये याद रखिएगा। बाइनरी फिशन के जरिए क्या होगा, ये ये वाला paramecium डिवाइड होगा, सो डिवाइड होने से पहले ये वाला न्यूक्लियस भी डिवाइड हो जाएगा, यानी ये भी दो में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन ये वाले डिवाइड नहीं होंगे Macronucleus, ठीक है। इनमें से जैसे ही इसके दो सेल बनेंगे तो ये दो Macronucleus एक में चले जाएंगे, ये दो Macronucleus दूसरे paramecium के अंदर चले जाएंगे, और ये जो दो में डिवाइड हुए थे एक एक दोनों में चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने डिवीजन करवा के आपको समझाने के लिए बताया, बट यहाँ पर क्या हुआ था, सिंगल था, ठीक है। इसने माइटोटिक डिवीजन की, इसमें बाइनरी फिशन हुई, ये दो में कन्वर्ट हुआ, इसमें एक माइक्रोन्यूक्लियस एक में चला गया, दूसरा माइक्रोन्यूक्लियस दूसरे में चला गया। ये ऊपर वाले जो चार Macronucleus थे इनमें से दो एक में चले गए, दो दूसरे में चले गए। अब अगेन इसमें बाइनरी फिशन होती है, अगेन ये डिवाइड होते हैं, ठीक है। अगेन से ये वाला न्यूक्लियस दो में डिवाइड हो जाता है, माइक्रोन्यूक्लियस ये भी दो में डिवाइड हो जाता है, ये डिवाइड नहीं होते। सो अगेन यहाँ से एक इधर चला गया, एक इधर चला गया, ठीक है, और इसका क्या हुआ, एक इधर चला गया, एक इधर, तो हमारे पास एक कंप्लीट paramecium की स्ट्रक्चर बन चुकी है। ये वाला भी दो में दो में डेवलप हो जाते हैं और ये वाला भी दो में। सो एक paramecium से चार paramecium बने हैं। सो यहाँ पर दो paramecium आपस में जुड़े थे, टोटल आठ paramecium conjugation के नतीजे में बनते हैं। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया आया होगा। क्विकली रिव्यू कर लेते हैं। मैंने आपको बताया conjugation का प्रोसेस क्या है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की टाइप है paramecium के अंदर, जिसमें दो paramecium आपस में करीब आते हैं और एक ब्रिज बनता है, इस ब्रिज के जरिए जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर होता है। ओके, कैसे ट्रांसफर होता है उससे पहले मैंने आपको बताया तो paramecium के अंदर दो टाइप के न्यूक्लियस होते हैं, Macronucleus और माइक्रो न्यूक्लियस। जो conjugation का प्रोसेस होता है वो माइक्रो न्यूक्लियस के जरिए हो रहा होता है, Macronucleus डिसइंटीग्रेट हो जाता है। ओके, सबसे पहले माइक्रो न्यूक्लियस को आपको पता होना चाहिए, ये डिप्लॉयड नंबर में होता है, टू एन नंबर होता है, इसमें मियोसिस होती है और ये हैप्लॉइड में कन्वर्ट हो जाता है। चार हैप्लॉइड बनते हैं जिनमें तीन डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, राइट। सो एग रह जाता है। अब एग के अंदर क्या होता है, माइटोसिस होती है और वो माइटोसिस अनइक्वल होती है, जिसमें एक बड़ा रह जाता है न्यूक्लियस, एक छोटा रह जाता है, ठीक है। छोटा न्यूक्लियस दूसरे में ट्रांसफर हो जाता है, दूसरे का छोटा न्यूक्लियस इसमें ट्रांसफर हो जाता है। सो जेनेटिक रिकम्बिनेशन देखने को मिलती है। इस प्रोसेस को सिंगेमी ऑफ न्यूक्लियस भी कहा जाता है। क्लियर हो गया। ओके, अब क्योंकि ये दोनों न्यूक्लियसेस आपस में कंबाइन हुए तो अगेन से यहाँ पर क्रोमोसोम नंबर डिप्लॉयड हो जाती है, यानी टू एन हो जाती है, और साथ में हम कह सकते हैं जेनेटिक वेरिएशन, यानी जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर हुआ है तो जेनेटिक वेरिएशन देखने को मिलती है, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है कि इसके अंदर तीन टाइम माइटोसिस होती है। माइटोसिस के नतीजे में आठ सेल्स बन जाते हैं जिनमें तीन डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, चार जो हैं वो Macronucleus में कन्वर्ट कन्वर्ट हो जाते हैं और एक माइक्रो न्यूक्लियस रह जाता है। अब नेक्स्ट क्या होता है कि माइक्रो न्यूक्लियस माइटोसिस के जरिए डिवाइड होकर दो में कन्वर्ट हो जाता है, एक माइक्रो ये आगे डिवाइड हो जाता है paramecium, एक माइक्रो न्यूक्लियस एक में चला जाता है, दूसरा दूसरे में चला जाता है। क्लियर है। और ये वाले जो Macronucleus हैं चार, चार में से दो एक में चले जाते हैं, दो दूसरे में चले जाते हैं। अगेन से माइक्रो न्यूक्लियस डिवाइड होकर दो में कन्वर्ट हो जाते हैं, यहाँ पर भी दो में कन्वर्ट हो जाता है, ये एक आगे चला जाता है, ये एक दूसरी सेल में चला जाता है, और यहाँ से Macronucleus भी एक इधर चला गया, दूसरा इधर चला गया, और यहाँ से दो सेल इस तरीके से बन गए। सो एक सेल से चार सेल बने, यहाँ पर दो सेल थे, सो दो सेल से आठ सेल बनते हैं at the end of conjugation, और जेनेटिक वेरिएशन होती है। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।